हे गाइस वेलकम. तो लास्ट का वीडियो एक एक्सरसाइज वीडियो था आप सभी के लिए। उस एक्सरसाइज में आपको क्या करना था, आपको सबसे पहले यूजर से इनपुट लेना था और यूजर एक नंबर इनपुट करता और आपको उस नंबर का टेबल देना था। तो सबसे पहले हम यूजर से इनपुट लेने के लिए एक वेरिएबल बनाते हैं नम नाम का, और इसमें हम इनपुट फंक्शन को कॉल करते हैं और इनपुट में हम लिखते हैं इंटर द नंबर। ओके, तो हमारे पास यहाँ पे नंबर इनपुट करेगा यूजर और हमें इस नंबर को इंटीजर में कन्वर्ट करना पड़ेगा क्योंकि हमारा इनपुट फंक्शन कोई भी इनपुट लेता है तो वो लेता है स्ट्रिंग में। तो हमने यहाँ पे इनपुट ले लिया है इंटीजर में और अब हमें क्या करना है, हमें एक आई नाम का वेरिएबल बनाना है जिसे हम असाइन करते हैं वन से। तो हम जब भी वाइल लूप चलाते हैं तब हम आई नाम का वेरिएबल बनाते हैं। ये ज़रूरी नहीं है कि आप आई नाम का ही वेरिएबल बनाएं, आप चाहे तो किसी भी नाम का वेरिएबल बना सकते हैं। अब हम क्या करते हैं, हम यहाँ पे लिखते हैं वाइल, वाइल और यहाँ पे कंडीशन देनी होती है। तो हमें वन से लेके टेन तक का टेबल चाहिए, तो हम यहाँ पे टेन बार लूप चलाएंगे। तो दस बार लूप चलाने के लिए हमें यहाँ पे कंडीशन ले लेते हैं i is less than equal to ten. तो इससे क्या होगा, आई जब तक लूप चलेगा जब तक आई का वैल्यू टेन के बराबर नहीं हो जाता। तो मैं वाइल लूप के अंदर लिखता हूँ प्रिंट, और प्रिंट फंक्शन के अंदर हम क्या करेंगे, हम प्रिंट करवाएंगे नम इंटू आई। तो हम यहाँ पे करवाते हैं नम इंटू आई। हम नम इंटू आई क्यों करवा रहे हैं, क्योंकि हमारा यूजर जो नंबर दिया है वो नम नाम के वेरिएबल में स्टोर है और हम उसी नंबर को आई से मल्टीप्लाई किए तो हमारा आई का वैल्यू वन, तो नम इंटू वन हो जाएगा सबसे पहला नंबर और हम इसे प्रिंट करवाएंगे। उसके बाद हमें नम इंटू टू करवाना है, तो हम यहाँ पे आई का वैल्यू को इंक्रीमेंट करते हैं। तो हम यहाँ लिखते हैं i plus equal to one. तो इससे क्या होगा, आई का वैल्यू टू हो जाएगा, फिर नम इंटू टू हो जाएगा, फिर नम इंटू थ्री हो जाएगा, फिर नम इंटू फोर हो जाएगा, ऐसे ही चलता रहेगा लूप। तो अब मैं इसे सेव करके रन करूँ अगर, और मैं पुराने कोड को क्लियर करता हूँ, तो यहाँ पे पूछ रहा है इंटर द नंबर। ओके, तो यहाँ पे हम दे देते हैं सिक्स। तो ये देखिए हमारे पास सिक्स का टेबल आउटपुट हो चुका है। अब हम चाहें तो हम यहाँ ट्वेल्व देते हैं, यहाँ ट्वेल्व का टेबल भी आउटपुट में आ चुका है। तो ऐसे हमें इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना था। अब अगर मान के चलिए आप यहाँ पे इनपुट फंक्शन में इंट को कॉल नहीं किए और ऐसे ही अगर सेव करके रन करेंगे तो क्या आंसर आएगी, आप सोच के बताइए इसका आंसर क्या आएगा। तो सबसे पहले यूजर ने एक नंबर इनपुट किया है और वो नंबर एक स्ट्रिंग नंबर है, और जब भी हम स्ट्रिंग को मल्टीप्लाई करते हैं आई से, मतलब स्ट्रिंग को मल्टीप्लाई किए मान के चलिए यहाँ पे अगर हम सिक्स दिए तो सिक्स मल्टीप्लाई बाय वन कितना होगा, सिक्स। सिक्स इसलिए होगा क्योंकि सिक्स इंटीजर नहीं है, सिक्स है स्ट्रिंग। और फिर यहाँ पे आई का वैल्यू जब टू हो जाएगा तो सिक्स इंटू टू मतलब सिक्स सिक्स दो बार प्रिंट होगा, और ऐसे ही हमारे पास दस बार प्रिंट होगा। यहाँ पे देखिए पिरामिड बन चुकी होगी, मैं यहाँ लिखता हूँ सिक्स, तो ये देखिए हमारा सिक्स का पूरा पिरामिड बन चुका है। यहाँ पे six one two three four इतने बार है। तो आपको ध्यान रखना है कि आप यहाँ पे इंट में ज़रूर से कन्वर्ट करें।
और अब मैं सेव करके रन करूँ और मैं यहाँ डालूँ फाइव तो यहाँ पे आउटपुट आ चुकी है। Thank you for watching this video and please like my video and subscribe to my channel for more quality content.